लिफ्ट में पालतो कुत्ते को ले जाने को लेकर एक बार फिर से विवाद हुआ है, रिटाइड आईएस, आरपी, गुपता और महिला के बीच मार पीछ हुई है, महिला अपने कुत्ते को साथ लेकर जाने के लिए अडी हुई थी, रिटाइड आईएस अपने मोबाइल से वीडियो बनाने लगे महिला ने विरोध जताते कुए उनका मोबाइल चीन कर जमीन पर फेंग दिया इसके बाद दोनों के बीच हाथा पाईव कुई घटना का CCTV फोटेज सामने आया है मामला सेक्टर 108 की पार्क लॉरेट सोसाइटी का है थाना सेक्टर 49 पुलिस CCTV फोटेज क मतुरा में निवार की फैक्टरी और गोदाब में आग लग गई देखते ही देखते आग विक्राल हो गई दमकल की पांच गाडिया मौके पर पहुंची कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया आग लगने के पीछे वजह क्या रखी ये पता लगाने की गली में हुआ आग से लाको कमाल जलकर राख हो गया गनीमत की रही कि कोई जन हानी नहीं ही कर दो गाडी ये और एक छोटी गाडी कुल पांच फाय टिंडर चार बड़े फाय टंडर एक छोटे फाय टंडर पांच पाई टंडर ले करके हम मैं सब्सक्राइब करके आग को पूर्ण रूप से लगभग बुझा दिया है तोड़ी बहुत रह गई है तोड़ी समनकार चला है अब भावन के अगल भावन पूरा सब भावन बिल्डिंग सु अच्छी थै कोई भी जनहान नहीं है कोई भी कैजवल्टी नहीं है कोई भी और आग को बुझाया गया गोवन नगत हाना क्षेत्र कृष्णा पार्क के पास की इखतना बताई तो हर्दोई में तेज रफ्तार बुलेरो पेर से टकरा गई हाथसे में पांच लोगों की दर्दनाक मौत हो गई एक मासूम भची समय पांच की मौत हुई है हर्दोई परिवार वालों की प्रती समीदना व्यक्त की है दुरघटना में घायलों का समुच्चत उपचार करा जाए घायलों के शिक रिस्पॉस्त होने की काम ना की है सवाईचपुर थानाक्षेत्र में कट्राव विलोर हाईवे पर खमरिया गाउं के पास की एखटना है जाईलो कार पुलिया से तक्रा कर पेड से तक्रा गई कार की तक्र इतनी जोरदार थी की गाड़ी के पर खचे उड़ गए कार में सवार बच्ची समय पांच लोगों की मौत हो गई व्रित घोशित कर दिया गया है और इस बच्चा चार ब्यक्ति हैं जिनके नाम है नाजाराम, मुकेश, उसियार और मनोज एक बच्चा है इसका नाम है मलू वो चार वर्सका है बनू जो है मुकेश का ही पुत्र है इनको अन्यावासिम के दिक कारवाई की जा रही है इस बड़ी खबर इस वक्त मेल रही है कई अहं प्रस्तावों को लेकर मोहर लग सकती है। योगी सरकार गरना मुले में 20-25 रुपय प्रतिक्विंटल की वर्धी कर सकती है। साल 2017 में गरने की मुले में 10 रूपई प्रतिक्विंटल की व्रिधी हुई थी और साल 2021 में गरने की मुले में 25 रूपई प्रतिक्विंटल की बढ़ोतरी हुई थी योगी सरकार ने बीटे 6 सालों में गर्ना मुले में 35 रुपई प्रतिक्विंटल की बढ़ोत्री की है और अब सरकार तीसरी बार गर्ना मुले में बढ़ोत्री कर सकती है फिलाल यूपी में गन्य की रेजेक्टेट फ्रजाती का 325 रुपई प्रतिक्विंटल मूल्य है सामान्य 340 और उन्नत केस्म के गन्य का मूल्य 350 रुपई प्रतिक्विंटल है